जय हिंद। देखिए, हम आपको C two nine five aircraft के बारे में पूरी डिटेल से आपको बता दिए थे। अब इस एयरक्राफ्ट जो छप्पन की डील हुई थी, जो भारत में बनाया जाना था, असेंबल करना था टाटा के साथ मिलकर, अब उसके पहले बैच भारत को मिल गया है और ये भारतीय नौसेना को मिला हुआ है। ये एयरबस कंपनी और टाटा कंपनी के तहत बनाया गया था, असेंबल करना था। इसमें छप्पन एयरक्राफ्ट भारत को एक्वायर करना था, जिसमें से हमारे पास पहला बैच जो है इसका आ गया है और इसे नौसेना को दिया गया है। देखिए, ये मल्टी रोल होगा, ये टर्बोप्रॉप है। देखिए, इसका इंजन बाहर होता है, टर्बोप्रॉप में ना इंजन ऐसे बाहर होता है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है ना कि अगर धूल धक्कड़ है, पंछी टकरा गया या फिर अनप्रिपेयर रनवे पे उतरा, किसी सड़क पे उतर गया तो धूल धक्कड़ इसके अंदर घुसेगा ना तो टर्बोफैन वाले में आग लग जाता है। इन ससुरों में आग नहीं लगता, ये बड़ा नीचे उतरते हैं सब। और इनका मल्टी रोल है और नौसेना को इससे मिलने से ट्रांसपोर्ट के साथ साथ निगरानी में भी बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि ये काफ़ी लंबी दूरी तक जा सकता है, इसे अटैक में भी बदला जा सकता है। एवेक सिस्टम से बड़ी दूर तक की हम लोग निगरानी कर सकते हैं। साथ ही यह टारपीडो लॉन्च कर सकता है दुश्मन के जहाज़ और पनडुब्बियों को मारने के लिए, और सोनो वॉइस भी लॉन्च कर सकता है। सोनो वॉइस क्या होता है, पानी में डूब जाते हैं, पूरी तरह अंदर नहीं डूबते हैं, बल्कि ये नीचे जाके रडार का काम, सोनार का काम करते हैं और हमें दुश्मन की पनडुब्बियों की जानकारी दे देते हैं। तो ये नौसेना को मिलने से नौसेना को काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट मिलने वाला है। हालाँकि इसका फ़र्स्ट बैच अभी नौसेना को मिला है, इसका एक और बैच मिलेगा जो वायुसेना को मिलेगा। इससे कि क्या है कि पहाड़ी एरिया में छोटे रनवे पे उतरना काफ़ी इजी रहता है, इसे बहुत जल्दी रोका जा सकता है। इसकी खासियत यह है कि एयरक्राफ्ट कैरियर पे भी ये चाहे तो उतर सकता है। हालाँकि इतने बड़े जहाज़ को उतारा नहीं जाता है, लेकिन अमेरिका ने अपने हरकुलियस जहाज़ पे इस चीज़ का ट्रायल किया था। बहुत जल्दी ये लोग रुक जाते हैं, इन जहाज़ की ये खासियत होती है। तो नौसेना में मिलने से काफ़ी फ़ायदा होगा। हालाँकि नौसेना के पास पहले से 12 की संख्या में P eight I Poseidon aircraft है, जो जिसे हम सबमरीन हंटर कहा जाता है। ये काफ़ी लंबी दूरी तक जा सकते हैं। हालाँकि इसका इंजन टर्बो फ़ैन टाइप का है, ये कच्चे रनवे पे वगैरह पे उतरने में थोड़ा दिक्कत आएगा, क्योंकि इसमें अगर धूल धक्कड़ आ जाएगा तो थोड़ा दिक्कत होता है। ये अटैक होते हैं सब, ये दूर तक निगरानी करते हैं सब, काफ़ी लंबी दूरी तक जा सकता है निगरानी करने के लिए। देखिए इसमें कोई खिड़की वगैरह नहीं होगा और ये ना किसी भी तरह के अपने आत्मरक्षा के लिए फ्लेयर छोड़ सकता है, टॉर्पीडो लॉन्च कर सकता है पनडुब्बी के लिए। इसके अंदर पूरी तरह से सिस्टम होता है। देखिए ये सब के पास अपना अपना रडार है, कमांड सेंटर है, इसमें कहीं आपको खिड़की नहीं मिलेगा। खिड़की के जगह आपको कंप्यूटर डिस्प्ले, रडार, ये सब चीजें आपको देखने को मिलेगी पोसाइडन एयरक्राफ्ट में। और ये पूरी तरह से उड़ता हुआ नौसेना का कमांड सेंटर होता है, किसी भी पनडुब्बी या शिप के ऊपर ये अटैक कर सकता है। इनका रडार होता है, काफी सबका अपना अपना एरिया होता है। हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इसका जायजा ले चुके हैं और ये काफी ज्यादा खतरनाक होता है। तो पी एट आई हमारे पास पहले से था, उसमें जुड़ गया ये हमारा C two nine five aircraft. अब इनकी संख्या भारत के पास एक बहुत ज्यादा है, बारह की संख्या में है ये एयरक्राफ्ट। इससे कि हम हिंद महासागर पे एक डोमिनेट कर सकते हैं। हालाँकि हमें अभी ऐसे एयरक्राफ्ट की लगभग 20 और संख्या की जरूरत है।
लेकिन इन एयरक्राफ्ट के अंदर लगने वाले मशीन, रडार, सेंसर, सोनोबॉयस, ये सब उतने महँगे नहीं है, जबकि अमेरिका इसके जहाज़ का ही कॉस्टिंग ज़्यादा करता है। तो हम लोग को क्या दिक्कत है? हम लोग अगर जहाज़ बनाने की टेक्नोलॉजी ले ले तो अंदर मशीन सिस्टम लगा देंगे यहाँ पे, तो कॉस्टिंग की वजह से हम इसे और नहीं ले पा रहे हैं। हालाँकि हमारे पास 10 अरब सागर में, 10 बंगाल की खाड़ी में और 10 हिंद महासागर में, 30 तो ऐसे चाहिए, बाकी 10 ऐसे एक्स्ट्रा बैकअप सर्विसिंग या फिर अलग डिप्लॉयमेंट के लिए चाहिए, और कम से कम हमारे पास 40 ऐसे पी एट आई होने चाहिए। हालाँकि जहाज़ की प्राइसिंग को लेकर ये सिस्टम अटका हुआ है। हालाँकि भारत आगे अगर कोई जहाज़ कंपनी के साथ करेगा तो आगे देखा जाएगा। निगरानी के सिलसिले में हमारे पास एक और अमेरिका से लिया हुआ M Q nine Reaper drone है। यह बहुत लंबे समय तक, और इसमें तो कोई पायलट बैठता ही नहीं है, ये रिमोट से चलाया जा सकता है और पूरी तरह से निगरानी करने में ये सक्षम है M Q nine Reaper drone. ये लंबे समय तक हमला कर सकता है और सॉरी निगरानी कर सकता है और काफी हाई एल्टीट्यूड पे दूर तक जाके ये निगरानी एक्यूरेट कर सकता है। अमेरिका इसका बहुत यूज करता है। हालाँकि इसका हम लोग नौसेना में यूज करेंगे। हालाँकि अगर काउंटर इंसर्जेंसी या फिर निगरानी के लिए कश्मीर के पहाड़ी क्षेत्र में भी इसका यूज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन पहाड़ और जंगलों में ड्रोन ज्यादा काम नहीं आते हैं, क्योंकि छुप जाने के बाद ऊपर से कुछ खास चीज दिखता नहीं है। तो ये जो पी ये M Q nine Reaper drone है, इसका एक हमलावर वर्जन भी है। तो अमेरिका ने हमें हमलावर वर्जन नहीं दिया, अटैक वर्जन नहीं दिया, हमें उसने केवल निगरानी वाला दिया है M Q nine Reaper drone. इसकी संख्या 31 की संख्या में हम लोगों ने अमेरिका से इसकी डील की है। इससे भी हमारी समुद्री निगरानी बढ़ेगी और समुद्र के चप्पे चप्पे पे हम लोग नजर रख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम लोग दोनों ओर से घिरते जा रहे हैं। श्रीलंका, मालदीव भी चाइना के इन्फ्लुएंस में धीरे धीरे काफी हद तक आगे बढ़ चुके हैं। इसी सिलसिले में भारतीय भारत की जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, उसने थल सेना, वायुसेना और नौसेना के लिए ध्रुव हेलीकॉप्टर बनाए थे। इसमें जो नौसेना का वर्जन है ना, advance light helicopter Dhruv mark three, ये नौसेना के लिए स्पेशली बनाया गया। इसमें ट्रांसपोर्ट का भी काम कर सकते हैं हम, सैनिकों को भी ले ले जा सकते हैं, कोई रेस्क्यू मिशन है, अगर कोई जहाज़ डूब रही है तो वहाँ बचाव का भी काम किया जा सकता है इसमें। और इसमें ना हम लोग टारपीडो भी लॉन्च कर सकते हैं, इसमें रडार भी दिया गया है। इसको अगर आप ध्यान से देखिएगा तो ये रेस्क्यू मिशन, कमांडो को ड्रॉप करना, ये सब काम में भी आ सकता है। इसके आगे देखिएगा जो थूथूर निकला हुआ है ना, ये थूथूर इसके रडार सिस्टम है सब, जिससे कि ये निगरानी में काफी ज्यादा सहूलियत उत्पन्न करता है। और इसमें सबसे अच्छा चीज क्या है कि क्योंकि नौसेना के काम का है चीज, कोस्ट गार्ड के काम का है, तो हमेशा इसे समुद्र के ऊपर ही उड़ना है। और समुद्र में उड़ने की वजह से एक डीमेरिट ये है कि अगर इंजन की कोई खराबी आती है, ऐसे नॉर्मल जगहों पे अगर इंजन खराबी आई है तो आप लैंड करा दीजिए वहाँ पे, इंजन बंद भी हो गया तो ऑटो रोटेट से धीरे धीरे जहाज आके नीचे उतरता है, जिससे कि उतनी नुकसान नहीं होता है। लेकिन पहाड़ी क्षेत्र पे और समुद्र के क्षेत्र पे अगर इंजन बंद हुआ या कोई दिक्कत हुआ तो बहुत पहाड़ी क्षेत्र में तो उलट जाता है सीधे। जैसे हमारे सीडीएस बिपिन रावत सर का पहाड़ी क्षेत्र में था वहाँ पर। वहाँ बचना काफ़ी मुश्किल होता है। समुद्र में भी यही होता है, सीधे नीचे गिर जाता है। तो जब ये नीचे गिरेगा ना तो इसके अंदर बड़े बड़े बलून होते हैं, उसमें अचानक एयर भर जाएगा वहाँ पर, एयर बैग टाइप का, और ये डूबेगा नहीं। और इसमें से पायलट निकल के तुरंत उसके खोपड़िया पे उठ के बैठ जाएगा, हल्ला करेगा, डूब गई रे, हम जल्दी आओ, बचाओ हमको यहाँ पे। तो ये ठीक ठीक है ये नौसेना के काम में, क्योंकि अगर इमरजेंसी स्थिति आई तो उसमें भी कर सकते हैं। देखिए, नौसेना के जहाजों को, हेलीकॉप्टर को दूर अगर समुद्र में है और वहाँ से अगर उसको निगरानी करना है तो बार बार अगर वो बंदरगाह पे या किनारे आएगा तो उसका फ्यूल खत्म होगा। इसलिए नौसेना का कोई जहाज़ अगर समुद्र में है 500 किलोमीटर दूर समुद्र में तो वापस नहीं आएगा, उसी जहाज़ पे उतर जाएगा वहाँ उसका पायलट रेस्ट कर लेगा, पायलट की ड्यूटी भी चेंज हो सकती है, उसमें फ्यूल भर सकता है, एमुनिशन भर सकता है। लेकिन नौसेना की जहाजों पर या एयरक्राफ्ट कैरियर पे ज़्यादा जगह नहीं होता है, इसलिए अगर कोई हेलीकॉप्टर का जो रोटर होता है ये बहुत ज़्यादा जगह लेता है। इसलिए नौसेना की चाहे वो लड़ाकू जहाज़ हो, उनका भी विंग ऐसे फोल्ड हो जाता है, और हेलीकॉप्टर हो तो उनका जो रोटर होता है वो घूम जाता है। तो इसका ना रोटर जो होता है वो फोल्ड हो जाता है, जिस वजह से ये काफ़ी कम जगह लेता है, और कम जगह लेने की वजह से वो कहीं भी खड़ा कर सकते हैं। फोल्ड करके इसे बाँध दिया जाता है, नहीं तो फोल्ड किए हवा हवा चला, तूफ़ान उफान आया तो घूमने लगेगा यहाँ पे। इससे फ़ायदा ये है कि इतने बड़े भारी भरकम हेलीकॉप्टर को आप छोटे से एरिया में कार की तरह पार्किंग कर सकते हैं। देखिए ये सारे हेलीकॉप्टर खड़े हैं, सबका यहाँ रोटर ऐसे करके बाँध दिया जाता है, तो ये बहुत फ़ायदा करता है हेलीकॉप्टर में। तो इससे भी हमारी निगरानी काफ़ी बढ़ेगी। देखिए हेलीकॉप्टर को कहीं ना कहीं बीच में लैंड कराना ज़रूरी होता है, क्योंकि इसका फ्यूल ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें फ्यूल भर देंगे ना तो ये इसके उठाने की क्षमता घट जाएगी, कैरिंग कैपेसिटी घट जाएगी, तो उतने में वो उतने लोगों को रख सकता है, सैनिकों को रख सकता है, या उतना हथियार ले जा सकता है। लेकिन अगर ये समुंदर में गया है तो अगर वहाँ उसको एक जहाज़ चाहिए लैंडिंग करने के लिए तो यहाँ जहाज़ लैंड कर सकता है। या अगर कोई जहाज़ पर कोई लुटेरों ने कब्जा कर लिया, अभी देखेंगे हैती विद्रोहियों ने एक जहाज़ को बाब अल मंदेब जलसंधि, जिसको आंसुओं का द्वार भी कहते हैं, वहाँ पे कब्जा कर लिया वहाँ पे हेलीकॉप्टर से। तो अगर हमें कमांडो उतारना है तो उस कंडीशन में भी ये काफी हेल्प करता है, क्योंकि इसमें बैठने की भी कैपेसिटी ज्यादा रहती है, कमांडो इसमें भी बैठ सकते हैं यहाँ पर हेलीकॉप्टर पे लैंडिंग के लिए। देखिए हेलीकॉप्टर लैंडिंग में ना हम जैसे कोई ये हेलीकॉप्टर कोई जहाज़ ही फंस गया है तो इसमें से रेस्क्यू भी कर सकते हैं, या इसे कोई इमरजेंसी में कोई चीज चाहिए तो तुरंत अपने ऑफशोर बोले ऑनशोर बोलेगा यहाँ पे कि हमको ये चीज को चाहिए, तो हेलीकॉप्टर से उसे लाया जा सकता है। लेकिन समुद्र में मौसम बिगड़ते रहते हैं, समुद्र में मौसम बिगड़ने के कारण सोचो हेलीकॉप्टर जहाज़ टेढ़ा होकर इसे घूमने लगता है, उसे हम रोलिंग बोलते हैं। ये नेचुरल चीजें हैं, हमेशा जहाजों में होती है रोलिंग, जिसे विमान में टर्ब्यूलेंस होता है, तो पानी वाली जहाज़ में टर्बुलेंस नहीं, पानी वाली जहाज़ में रोलिंग होता है। अब बताइए उस रोलिंग कंडीशन में हेलीकॉप्टर को तो उतारना आफत हो जाएगा, यहाँ पे उतरेगा कैसे यहाँ पर, तो इसके लिए यूज़ किया जाता है बियर ट्रैप का। ये बियर ट्रैप जो होता है ये इसी का यूज़ किया जाता है। इस बियर ट्रैप को एक आदमी यहाँ से मैकेनिकली कंट्रोल कर रहा होता है। कोई भी जहाज़ जब इसमें आता है तो अपने नीचे से एक केबल ले आता है, वो केबल इस बियर ट्रैक से अटैच हो जाता है और इस हेलीकॉप्टर, इस जहाज़ को ये बैठा ऑपरेटर जो होता है, ये उसे सिंक कर देता है। अगर जहाज़ इधर घूमेगी तो हेलीकॉप्टर भी ऑटोमेटिक इधर घूम जाएगा। जैसे कनेक्ट होगा ये बियर ट्रैप से, ये इसका केबल तो ये दोनों एक ही डायरेक्शन में जाएँगे। अगर ये भी जाएगा तो ये भी जाएगा मतलब पायलट को अब आसानी हो जाएगी बियर ट्रैप में फंसाने के बाद यहाँ पर। तो ये बहुत ज़रूरी होता है खराब मौसम में उतारने के लिए। देखिए, भारत जो है ना, इधर पाकिस्तान से टेंशन में है और इधर चाइना से। ये दोनों, चाइना के पास पनडुब्बियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि अगर हम पनडुब्बी बनाने की चालू करेंगे तो चाइना की बराबरी करते करते हमें पचास साल लग जाएँगे। और पनडुब्बी किसी भी समय इतनी छोटी होती है कि भारत के आगे ये हमला कर सकती है, खतरा बन सकती है। पाकिस्तान की पनडुब्बी I P N S साद, जब हम लोग ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था तो यहाँ कराची के बंदरगाह से गायब हो गई थी, अंदर घुस गई थी। और हम लोग जब उसे सर्च करते गए, सर्च करते गए करते गए तो इक्कीस दिन बाद मिली थी। तो हमें ये एरिया को सिक्योर करना है। अब इतने बड़े एरिया को सिक्योर करना अपने आप में एक चैलेंज है और एक तरह के हथियार से, एक तरह के एयरक्राफ्ट से आप नहीं कर सकते। कम दूरी के लिए अलग चाहिए, ज़्यादा दूरी के लिए अलग चाहिए, मीडियम के लिए अलग चाहिए। तो देखिए, इसके लिए हम लोगों ने इसका तोड़ निकाल लिया कि अगर पास की निगरानी करना है तो ध्रुव हेलीकॉप्टर ठीक है। पास की निगरानी के लिए ध्रुव हेलीकॉप्टर, क्योंकि हेलीकॉप्टर को बार बार आना जाना रहता है यहाँ पे, तो पास की निगरानी के लिए हमारे लिए वही सही है। थोड़ा उससे दूर जाना है तो M Q nine Reaper drone use कर लेंगे। M Q nine Reaper drone क्योंकि बैटरी से है वो वो एयर रिफ्यूलिंग भी उसमें नहीं हो सकता और उसे वापस लाना होता है। अगर ज़्यादा दूर जाना है, उससे भी ज़्यादा दूर अगर हम लोग को जाना है तो वहाँ पे हम लोग नाइन यूज़ करेंगे सी टू नाइन फाइव जहाज़ टर्बोप्रॉप, क्योंकि वो एयर रिफ्यूलिंग कर सकता है। तो यहाँ हम यूज़ करेंगे सी टू नाइन, यहाँ यूज़ करेंगे एम क्यू नाइन रीपर यहाँ पे। और बहुत दूर जाना है, बहुत दूर के लिए, तो बहुत दूर के लिए हम लोग यूज़ करेंगे पी एट आई को। P eight I, P eight I ये जो है पोसाइडन। तो हम लोग चार लेयर की सिक्योरिटी कर देंगे। इससे क्या है कि कोई भी पनडुब्बी और हिंद महासागर में हम डोमिनेट अच्छा कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे नौसेना के अधिकारियों ने बहुत ही समझदारी वाला स्टेप लिया है, जिससे कि हम चाइना की अपनी पनडुब्बी बनाते रहेंगे, लेकिन इस दौरान हम चाइना को के डिफेंस भी आराम से कर सकते हैं। और देखिए, यही निगरानी में लापरवाही का नतीजा था कि छब्बीस ग्यारह में मुंबई में अटैक हुआ, क्योंकि जहाँ वो लोग अजमल कसाब और उसकी पूरी टीम आई थी, जो वो सब जहाज़ को चेंज कर रहे थे सब यहाँ पर, तो हमारे पास प्रॉपर निगरानी नहीं थी। तो उसी समय से ये सब सिलसिला चलते आ रहा है। तो आपको क्या लगता है इसके बारे में कि ये निगरानी व्यवस्था बेहतरीन है या नहीं है? और यूपीएससी और बीपीएससी वाले जितने एस्पिरेंट हैं, देखिए पिछले साल जो हम लोगों ने यूपीएससी दिसंबर में लॉन्च किया था, वो बैच लगभग लगभग हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। लगभग 90 परसेंट उसका सिलेबस खत्म हो गया और दिसंबर तक उसके पूरे सिलेबस को खत्म कर देंगे हम लोग। फिर चार महीना उसमें रगड़ के टेस्ट सीरीज़, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, रिवीजन, सारी चीज़ कराए जाएँगे और एकदम बेहतरीन इस बार का रिज़ल्ट होगा आप लोग का। और जो लड़के अगले साल के लिए तैयारी कर रहे हैं 2025 के लिए कर रहे हैं जो, क्योंकि अब तो मई में एग्ज़ाम हो जाएगा उसका, तो जो 25 कर रहे हैं उन लोग के लिए बीपीएससी और यूपीएससी दोनों के लिए दिसंबर महीने में रेडी रहेंगे लोग यहाँ पर। एकदम सारे लोग, पिछली बार भी हम कहे थे कि दिसंबर के फ़र्स्ट वीक में आया था, तो इस बार भी कहते हैं जो शुरुआत के लड़के रहेंगे उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा कुछ सहूलियत दी जाएगी। हालाँकि शुरुआत में एडमिशन में आप लोग सर्वर भी उड़ा देते हैं, तो इसलिए सब लोग बढ़िया से तैयार रहिएगा, कुर्सी की पेटी बाँध लीजिएगा, मौसम बिगड़ने वाला है, ठीक है। तो यूपीएससी और बीपीएससी वाले एस्पिरेंट के लिए आप सब लोग एकदम रेडी रहिएगा। जो बच्चों को इस साल एग्ज़ाम देना है उन सब लोग के लिए शुभकामनाएँ, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।